वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Good morning friends, my name is Chandravardhan and I welcome you all to study for civil services. जय हिंद, वंदे मातरम। आज हम लोग बात करने वाले हैं Soils of Bihar यानी कि Bihar ki mittiyo के बारे में। पहले वीडियो में हम लोग देखेंगे, ये वीडियो दो पार्ट में होगा। पहले वीडियो में हम लोग Bihar ki mittiyo ke prakar के बारे में देखेंगे और दूसरे वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार Bihar ki mittiyo में कौन-कौन से फसल उगाए जाते हैं। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। ये हमारे कुछ लिंक्स दिए हुए हैं, नंबर्स दिए हुए हैं, जहां से आप पेड ग्रुप में जुड़ सकते हैं, तो जरूर जुड़िए और अपनी तैयारी कीजिए। Bihar की मृदाओं के बारे में देखते हैं और प्रमुख फसलों के बारे में देखते हैं। पहले पार्ट में हम लोग Bihar की मृदाओं का वर्गीकरण करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि मृदा जो होती है, सॉइल जो होता है, वो खनिज पदार्थों, कार्बनिक पदार्थों, जल, सूक्ष्म जीव और विभिन्न गैसों का मिश्रण होता है। ठीक है, मतलब इसमें खनिज पदार्थ भी पाए जाते हैं, मिनरल्स भी पाए जाते हैं, ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर्स भी पाए जाते हैं, वाटर, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और बहुत सारे गैसेस भी पाए जाते हैं। यह एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है, it is a valuable natural resource, जो कि आप लोग जानते हैं। और विभिन्न सभ्यताओं के विकास में जो कल्चर, जो जितने भी कल्चर्स डेवलप हुए हैं, सिविलाइजेशन जो डेवलप हुआ है, उनमें मिट्टियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है, क्योंकि जहां मिट्टी होगी अच्छी वहीं पर फसल अच्छा होगा और जहां फसल अच्छा होगा वहां पर सभ्यता डेवलप जरूर होगी। Bihar के लगभग 90% क्षेत्रफल पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, यह आपको याद रखना चाहिए। और Bihar की मृदा को तीन भागों में विभाजित किया जाता है। चलिए देखते हैं क्लासिफिकेशन, यानी कि मृदा का वर्गीकरण Bihar में किस प्रकार से किया जाता है। पहला है आपका उत्तर Bihar के मैदान की मृदा। आपको पता है कि Bihar को दो भागों में बांटती है गंगा नदी। गंगा नदी जो है वो Bihar को दो भागों में बांटती है। अगर इसको हम Bihar मान लें तो ये उत्तरी Bihar हो जाता है और ये दक्षिणी Bihar हो जाता है। ठीक है, तो उत्तर Bihar के मैदान की मृदा होती है और दक्षिण Bihar के मैदान की मृदा होती है। और तीसरा होता है दक्षिण के संकीर्ण पठार की मृदा। तो तीन प्रकार की मृदाएं Bihar में पाई जाती हैं। उत्तर Bihar के मैदान की मृदा की बात करें, soils of north Bihar plains की बात करें, तो इनका निर्माण जो है वो हिमालय से प्रवाहित होने वाली नदियों जैसे घाघरा हो गया, गंडक हो गया, हो गई, सॉरी, कोसी, महानंदा इत्यादि के द्वारा लाए गए अवसादों के निक्षेप से हुआ है। नदियां जब निकलती हैं पहाड़ियों से, हिमालय की पहाड़ियों से, तो वहां से अपने साथ बहाते हुए बहुत सारे अवसाद लाती हैं, जिसमें चट्टानों के टुकड़े होते हैं, मिट्टियां होती हैं और वही घिसट घिसट करके फिर मिट्टी भी बन जाती है, तो ये अवसाद कहलाते हैं। उन्हीं के निक्षेप से इन मैदानों का निर्माण हुआ है। ठीक है, उत्तर Bihar के मैदान की मृदा को चार भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है उप हिमालय पर्वतपादीय मृदा, मतलब सब हिमालयन माउंटेन सॉइल्स। आप जानते हैं कि Bihar का जो उत्तरी भाग है वह पर्वतपादीय क्षेत्र है, शिवालिक का क्षेत्र है। ठीक है, तो वहां पर जो मिट्टी पाई जाएगी उसी को बोला जाएगा सब हिमालयन माउंटेन सॉइल्स, यानी कि उप हिमालय पर्वतपादीय मृदा।
उसके बाद नीचे आप जानते हैं Bihar का जब वर्गीकरण हम लोग पढ़ेंगे तो देखेंगे कि सबसे ऊपर जो है आपका शिवालिक का क्षेत्र है, पर्वतपादीय क्षेत्र, और उसके नीचे का भाग जो होता है वो आपका तराई क्षेत्र होता है या दलदली क्षेत्र होता है। तो वहां पर जो मिट्टी पाई जाएगी उसको दलदली या तराई क्षेत्र की मृदा कहेंगे। उसके बाद जो नीचे का भाग होगा उसमें पुरानी जलोढ़ या bangar मृदा पाई जाएगी, और फिर जो नीचे का भाग होगा उसमें नवीन जलोढ़ या khadar मृदा पाई जाएगी। तो ये यहाँ पर याद रखिएगा, bangar जो होता है वो पुरानी जलोढ़ होती है और जो khadar मृदा होती है वह नवीन जलोढ़ होती है, न्यू एलुवियल होती है। कौन सी? khadar, और ओल्ड एलुवियल होती है bangar, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ये पूछा भी जा चुका है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। उसके बाद आता है आपका दक्षिण Bihar के मैदान की मृदा। यह जो है गंगा नदी और छोटा नागपुर पठार के मध्य सोन नदी, पुनपुन नदी, फल्गु नदी तथा क्यूल नदी के द्वारा लाए गए अवसादों के निक्षेप से इनका निर्माण हुआ है। जब नदियां पढ़ रहे थे तो हम लोगों ने देखा था ये सारी नदियां जो हैं, चाहे वो सोन हो, पुनपुन हो, फल्गु हो, क्यूल हो, यह सब नदी जो है वो नीचे से ऊपर की तरफ गंगा में जाकर के मिलती है, मतलब दक्षिण Bihar में बहने वाली ये नदियां हैं, ठीक है। और यहाँ पर जाकर के अलग अलग स्थानों पर गंगा में मिल जाती है। तो इन नदियों के अवशेष या निक्षेप से, अवसाद या निक्षेप से जिनका निर्माण हुआ है उनको हम लोग कहते हैं दक्षिण Bihar के मैदान की मृदा। इस मृदा की संरचना और उर्वरता के आधार पर इसको चार भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है कगारी मृदा, जिसको कि लिवी सॉइल कहते हैं। दूसरा है टाल मृदा, टाल सॉइल ही इसको अंग्रेजी में कहते हैं। तीसरी है पुरानी जलोढ़ या कैराल केवाल मृदा, ठीक है। दक्षिण Bihar में पुरानी जलोढ़ मिट्टी जो है उसको कैराल केवाल मृदा कहते हैं, याद रखिएगा। और उसके बाद है बलथर मृदा। बलथर मृदा में क्या होता है, बालू के कण पाए जाते हैं, मतलब कि पट, जो पत्थर हैं वो धीरे धीरे करके इन नदियों के द्वारा छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है और वही बालू का रूप ले लेता है। तो बलथर मृदा उसी को कहा जाता है। इसके कण बहुत मोटे मोटे होते हैं, ठीक है, और पानी इसमें जल्दी ही सूख जाता है। दक्षिण के संकीर्ण पठार की मृदा की बात करें, जो तीसरा पार्ट था हमारा, तो इसके बारे में देखें तो इसका विस्तार जो है दक्षिण पश्चिम में बक्सर से लेकर दक्षिण पूर्व में बांका तक है। बक्सर से लेकर बांका तक इसका विस्तार है, याद रखिएगा। और इसको भी दो भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है लाल बलुई मृदा और दूसरा है लाल और पीली मृदा, ठीक है, याद रखिएगा। यह रंग के आधार पर इसको विभाजित किया गया है, ठीक है, लाल बलुई मृदा और लाल और पीली मृदा, ठीक है। इसके बाद यदि देखें निर्माण प्रक्रिया के आधार पर जो मृदा का वर्गीकरण है तो इसके आधार पर दो भागों में विभा-, विभाजित किया जाता है। पहला है प्रवाही या अपोढ़ मृदा, फ्लूइड, फ्लूइड या फिर लूज सॉइल, ठीक है। और दूसरा है अवशिष्ट मृदा यानी कि रेसिड्यूअल सॉइल, ठीक है। ये जो मृदा होती है ये हर साल बनती है, जो बाढ़ आता है उसके साथ यह जो है एक परत पर दूसरी परत, दूसरी परत पर तीसरी परत, ये चढ़ती जाती है, ठीक है। और रेसिड्यूअल सॉइल जो होता है वो बहुत वर्षों से जो मृदा पड़ी हुई है उसी को रेसिड्यूअल सॉइल कहते हैं। यह इसमें परत दर परत चढ़ता नहीं है, थोड़ा बहुत चढ़ता है, इतना तेजी में नहीं चढ़ता है, ठीक है।
तो यह बहुत पुरानी जो मृदा होती है, जो वर्षों से एक समान ही बनी आई हुई है, उसको रेसिड्यूअल सॉइल कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने Bihar की मृदा का वर्गीकरण पढ़ा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन सी फसल उगाई जाती है Bihar की मृदा में, ठीक है। चलिए इस वीडियो के लिए फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। मैं हूं चंद्रवर्धन। याद रखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि यही हमारी ऊर्जा का साधन होता है। इससे हमें अच्छे वीडियोज बनाने का अवसर मिलता है या फिर आ, क्या कहते हैं, ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।